आज का वीडियो जो है एक थ्योरी वीडियो होने वाला है, जहां पर हम आज बात करेंगे कि आखिर क्या Edward Weevil सच में whitebeard का बेटा है। लेकिन उससे पहले तुम सबको एक मैं जानकारी दे देना चाहता हूं कि इसमें जो है मांगा के स्पॉयलर्स हो सकते हैं, जिस वजह से जो है जो लोग मांगा के स्पॉयलर से बचना चाहते हैं, ओनली एनिमे वॉचर्स, तुम सब जो है इस वीडियो से दूर रह सकते हो। लेकिन अगर तुमको जानने का क्यूरियोसिटी इतना ही ज्यादा है तो तुम सब देख सकते हो। तो आओ चलो बात करते हैं। बहुत साल पहले one piece के वर्ल्ड में टॉप फाइव साइंटिस्ट का ग्रुप रहा करता था, जिसे जो है मैड्स कहा जाता है। और यार ये पांच साइंटिस्ट कौन कौन है? जज, Caesar clown, doctor Vegapunk, queen और एक जिसका चेहरा यहाँ पर तुम नहीं देख सकते हो, बस ऐसा दिखाया जा रहा है कि ये मिस बैकिंगम की तरह दिखती थी। लेकिन फिर हाल ही के चैप्टर्स में 1072 में ये रिवील किया गया जो सीपी जीरो वाली जो एजेंट है ना, वो जो है मिस बैकिंगम की क्लोन है एंड इसे जो है डॉक्टर वेगापंक ने बनाया था। अब देखो जो मिस बैकिंगम है ये जो है क्लेम करती है कि ये whitebeard की लवर थी एंड साथ ही साथ Edward Weevil जो है वो whitebeard का बेटा है। पर ये जो कांड है ना, ये सब जो है मांगा चैप्टर 802 से स्टार्ट हुआ था। उससे पहले हम यही सोचते थे ये बुढ़ा सिंगल बंदा है, लेकिन फिर भी ये बहुत सारे बच्चों का बाप है एंड यस whitebeard बहुत अच्छा बाप था। बट फिर यार लेटेस्ट चैप्टर के एंड में जो चीज रिवील हुआ है ना, क्या ही बोलूं। यहाँ पर मिस बैकिंगम मार्को से एक बात कहती है, वीविल के अंदर whitebeard का लीनेज फैक्टर है कि नहीं, इस बात को प्रूफ डॉक्टर वेगापंक कर सकता है। यहाँ पे बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये लीनेज फैक्टर होता है क्या है, क्योंकि one piece फैंस बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। देखो रियल वर्ल्ड में जैसे डीएनए है ना, वैसे ही one piece के वर्ल्ड के डीएनए को लीनेज फैक्टर कहा जाता है, तो इस वजह से हम इसे लीनेज फैक्टर ही कहेंगे या डीएनए कहो, ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो मिस बैकिंगम का इतना बड़ा स्टेटमेंट देना, वो भी सीधे डॉक्टर वेगापंक का नाम लेके, मतलब ये हो सकता है कि डॉक्टर वेगापंक को बहुत सारे राज मालूम है एंड डॉक्टर वेगापंक यार एक जीनियस है। अब देखो एक और चीज पे तुम जरा फोकस करना, कहीं पर भी मिस बैकिंगम के द्वारा ये नहीं कहा गया है कि जो Edward Weevil है वो एक्चुअल में बायोलॉजिकल बेटा है उसका, मेरा मतलब मिस बैकिंगम का बायोलॉजिकल बेटा है बोल के ऐसा कहीं पर भी उसने क्लेम नहीं किया। हाँ उसने ये कहा है कि वो whitebeard का बेटा है एंड जो Edward Weevil है वो इस बुढ़िया को अपनी माँ कहता है, जिस वजह से हमें ऐसा लगता है कि मिस बैकिंगम Edward Weevil की मदर है एंड जो Edward Weevil है वो एक्चुअली में Edward Newgate and Miss Buckingham का बेटा है। बट क्या ये हंड्रेड परसेंट सच है? मेरे थ्योरी के हिसाब से ये हंड्रेड परसेंट सच नहीं है। अब मैं आना चाहूंगा दोबारा से मैट्स वाले पोस्टर पे। अब यहाँ पर तुम जरा देखो, इस पोस्टर में ये वाली जो लड़की है ये जो है एकदम से मिस बैकिंगम की तरह दिख रही है। यहाँ पे बहुत सारे लोग सोचे होंगे कि ये जो है ये मिस बैकिंगम का क्लोन है, लेकिन इसके होने के चांसेस थोड़े कम लगते हैं। ये वाला चीज जो है ना मेरे दिमाग में भी आया था, लेकिन फिर मैंने अपने दोस्त से डिस्कशन किया जब मैं ये थ्योरी मेरे दिमाग में आया था। एंड उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ और लफड़ा चालू हुआ। यहाँ पर देखो एक्चुअल लफड़ा क्या हो सकता है। एक्चुअली में जब रॉक्स पायरेट खत्म हुआ उसके बाद व्हाइटबियर्ड जो है उसने अपना क्रू बनाया, काइडो, लिलिन, ये सब अपने अपने क्रू बनाए, सिकी द गोल्डन लायन भी अपना क्रू बनाया। वहीं पर जो मिस बैकिंगम थी, जो ओरिजिनल वाली जो है, उसने क्या किया, उसने जो है मैड्स को ज्वाइन कर लिया। एंड मिस बैकिंगम भी डॉक्टर वेगापंक की तरह ही एक साइंटिस्ट है, बट डॉक्टर वेगापंक जितना जीनियस नहीं है। साथ ही साथ हमें whitebeard के तरफ से कहीं भी कभी भी ऐसा नहीं दिखाया गया कि भाई whitebeard की कोई गर्लफ्रेंड हुआ करती थी, लेकिन मिस बैकिंगम ने खुद को whitebeard का लवर ऐसा क्लेम किया हुआ है। तो यहाँ पर तुम जरा सोचो, जो ये बुढ़ा है सख्त लौंडा है भाई, एंड मिस बैकिंगम खुद कहती है कि मैं whitebeard की लवर हूँ। ये वाला जो लॉजिक है ना, ये थोड़ा लूफी और बोआ हैनकॉक वाला बैठता है, जहां पर लूफी कुछ भी भाव नहीं देता है, बट जो बोआ हैनकॉक है वो मरती है लूफी पे। साथ ही साथ अगर तुम whitebeard को देखो तो whitebeard को जो है एक फैमिली चाहिए था, लेकिन उसको तो फैमिली बनाने का मौका मिल रहा था, पर उसने इसको पक्का ठुकरा दिया होगा। तो यहाँ पर क्या हुआ होगा, जो मिस बैकिंगम है, जैसा कि मैंने पहले बोला, ये भी मैट्स का हिस्सा हुआ करती थी, तो इसने जो है किसी तरह से whitebeard का लीनेज फैक्टर जुगाड़ लगाया होगा और उसके बाद जो है इसने whitebeard का क्लोन बनाने का ट्राई किया होगा। एंड इसमें हो सकता है कि थोड़ा बहुत हाथ डॉक्टर वेगापंक का भी हो, लेकिन सुपरवाइज जो है मिस बैकिंगम ने ही किया होगा, जिस वजह से जो Edward Weevil है वो एक फेलियर साबित हुआ होगा। एंड यहाँ पर जो है पूरी तरह से वो क्लोन बनाने में कामयाब नहीं हो पाई होगी जिस तरह से वो बनाना चाहती होगी। एंड इसी वजह से Edward Weevil का दिमाग थोड़ा ढक्कन टाइप हमें नजर आता है, बट वो स्ट्रांग है लेकिन उतना भी ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। साथ ही साथ ये थोड़ा बच्चे की तरह हमें भी दिखाई देता है। और देखो मैंने यहाँ पर कहा ना कि सुपरवाइज पक्का Edward Weevil की मदर ने ही किया होगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर डॉक्टर वेगापंक इस चीज को करता ना तो भाई हंड्रेड परसेंट पूरा सक्सेसफुल होता, लेकिन Edward Weevil को देख करके लगता है कि ये एक तरह से फेलियर है, पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट नहीं बन पाया। अगर डॉक्टर वेगापंक बनाता तो पूरा हंड्रेड परसेंट बना देता, क्योंकि उसने मिस बैकिंगम का भी क्लोन पूरा हंड्रेड परसेंट बना के रखा। भाई क्या गजब बनाया है। अब देखो एक और चीज पे जरा फोकस करना, ये जो Edward Weevil और उसकी जो मदर है, ये दोनों जो है टाइम स्किप के बाद हमें दिखाई देते हैं। टाइम स्किप से पहले इनका अता पता कुछ नहीं था, बिकॉज उन्हें पता था कि अगर whitebeard को ये बात पता चले तो वो बहुत भड़कने वाला है। एंड इसी वजह से शायद जो मिस बैकिंगम है उसने जो है अपने बेटे को छुपा के रखा और खुद को भी छिपा करके रखा, वरना भाई मार्को को भी इस बात का अंदाजा जरूर होता।
क्योंकि मार्को व्हाइट बियर्ड के साथ बहुत पहले से एंड व्हाइट बियर्ड क्रू बहुत पुराना पायरेट क्रू है, उसके क्रू मेंबर में किसी को नहीं पता कि ये व्हाइट बियर्ड का एक्चुअल बेटा है। तो भाई तुम सोच लो ना, मिस बैकिंगम ने पक्का ही छिपाया होगा। साथ ही साथ चैप्टर 802 अगर तुम पढ़े हो, अगर नहीं पढ़े हो तो दोबारा जाके रीड करना, वहां पर जो है Edward Weevil अपने पिताजी का रिवेंज लेने की बात करता है ब्लैक बियर्ड से, लेकिन इस चीज को उसकी जो मदर है मिस बैकिंगम नकार देती है। उसके लिए मेन काम था पैसा, उसको पैसे चाहिए थे, ना कि एडवर्ड न्यूगेट का बदला। अगर ये सच में उसकी लवर होती ना भाई, वो पहले ना Edward Weevil से कहती कि जाके अपने बाप का बदला ले, ना कि ये कि पहले जा करके भाई उसका जो ट्रेजर है उसको ले, उसे पैसे चाहिए। तो तुम सोच लो यहाँ पर मिस बैकिंगम का इरादा किस हद तक है। वैसे ये बच्चा भोला बाला है, लेकिन इसने जो है एडवर्ड न्यूगेट के होम टाउन को प्रोटेक्ट किया है, तो तुम सोच लो ये बच्चा उतना बुरा भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर उसकी माँ थोड़ी जो है मतलबी टाइप हमें दिखाई गई है। अब देखो जो कुछ भी पता था उस हिसाब से ये वाला थ्योरी जो है बनाया है। एंड तुम सब अगर कुछ इस थ्योरी से रिलेटेड पूछना चाहते हो या फिर अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में देना चाहते हो तो वो बताना मत भूलना। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, 1000 फॉलोअर्स करवाओ यार, थोड़ा ही बचा है। एंड हाँ, लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी भी पूरा कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।